झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा और सोरेन के दर्जन भर करीबी लोगों और व्यापारियों पर लगातार ईडी के छापे पड़ रहे हैं। पैसा जब्ती हो रहा है, महत्वपूर्ण दस्तावेज हाथ लग रहे हैं। ऐसे में बकरे की अम्मा आखिर कब तक खैर मनाएगी? सूत्रों की माने तो सरकार को 15 अगस्त तक का अभयदान मिला हुआ है। हेमंत करीबियों पर ईडी cbi के लगातार छापों के अलावा हेमंत पर भी चुनाव आयोग की तलवार लटक रही है। यह सीएम रहते पब्लिक ऑफिस के दुरुपयोग का मामला है। हेमंत पर आरोप है कि उन्होंने सीएम रहते अपने नाम से कंस्ट्रक्शन कंपनी बनाई और इस कंपनी को सरकारी ठेके और पट्टे आवंटित कर दिए। ये सरकारी पद के दुरुपयोग का मामला बनता है। अब तक चुनाव आयोग के सम्मन का जवाब सोरेन के वकीलों ने दिया है, पर अब चुनाव आयोग सोरेन की व्यक्तिगत पेशी चाहता है। इस बाबत अब तक हेमंत सोरेन को चुनाव आयोग द्वारा दो तीन सम्मन भेजे जा चुके हैं, पर अपनी व्यस्तताओं का हवाला देकर सोरेन अब तलक इससे बचते रहे हैं। पर चुनाव आयोग चाहता है कि सीएम स्वयं आए और अपना पक्ष रखें। यो भी अभी तक भाजपा अपने लाख प्रयासों के बावजूद सोरेन सरकार गिरा नहीं पाई है और न ही वो कांग्रेस के सत्रह में से ग्यारह विधायक तोड़ने में ही सफल हो पाई है। झामुमो के विधायक भी टूट नहीं रहे हैं, पर अगर खुदा न खास्ते हेमंत चुनाव आयोग द्वारा आयोग करार दिए जाते हैं तो फिर वे अपनी गद्दी किसे सौंपेंगे? क्या वे राज्यपाल से विधानसभा भंग करने और नए चुनाव कराने की सिफारिश कर सकते हैं?
हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।